लोहरदगा के बगड़ू पहाड़ की तराई में बसे एक छोटे से खूबसूरत गाँव में अवस्थित है जामुन टोली, जहाँ महिलाओं ने अपनी इच्छा शक्ति और सरकारी मदद से खुद की और परिवार की तकदीर बदल डाली है। नाबार्ड के सहयोग से प्रशिक्षण प्राप्त कर यहाँ की महिलाएँ संगम केचुआ खाद उत्पादन समिति से जुड़कर केचुआ खाद का निर्माण कर सिर्फ चार महीने के सीजन में पचास हजार से एक लाख रुपए तक कमा ले रही हैं। यहाँ पर एक सीजन में करीब चार ट्रक खाद का उत्पादन होता है, जिन्हें गुमला, लातेहार, रांची, हजारीबाग समेत कई अन्य जगहों पर भेजा जाता है।
ऐसा हम लोग अभी सक्सेस हो गए हैं कि पचपन से छप्पन महिला हम लोग बना रहे हैं और उसमें से अपना से हम ट्रेनिंग दिवा के दीदी लोग स्वयं अपना केचुआ खाद भी बना रही है और एक एक दीदी अपना सीजन सीजन में जैसे मई, जून, जुलाई, अगस्त चार महीना के अंदर हम लोग एक एक दीदी पचास से एक लाख, डेढ़ लाख रुपया भी हम लोग कमाते हैं।
अतीत की बात करें तो इस गाँव के लोगों की स्थिति काफी बदहाल थी। यहाँ की महिलाएँ महुआ शराब का निर्माण करती थी और पुरुष मजदूरी वगैरह करते थे, लेकिन साल 2011 में नाबार्ड के सहयोग से यहाँ की महिलाओं ने केचुआ खाद निर्माण कार्य का प्रशिक्षण लिया, जिसके बाद उनके तरक्की के दरवाजे खुले।
दीदी लोग बहुत ऐसा कि शराब बेच के अपना जीवन चला रही थी, घर चला रही थी। अब अभी ऐसा है कि शराब नहीं बेच के और नहीं छोड़ के और अपना केचुआ खाद स्वयं बना रही है। और दीदी से मांग करके हम एक जगह थोक करके जैसे रायडीह हुआ, गुमला हुआ, पालकोट हुआ, खुट्टी हुआ, रांची हुआ, लातेहार इत्यादि हम लोग बेचते हैं।
जामुन टोली की महिलाओं ने केचुआ खाद के निर्माण के जरिए साबित कर दिखाया है कि देश के विकास में आधी आबादी का सहयोग और समर्थन लाजमी है और अगर इनका साथ मिल जाए तो जहाँ मुकम्मल हो जाता है। लोहरदगा से आसिफ रजा की रिपोर्ट।